कोटेशवर मंदिर हमारे वर्दा के पास ही है और इसका लूप बहुत खुबसूरत है चलो हम बताते आपको यह वो मंदिर जो कि बहुत प्रसिद्ध है यह आप है और यह प्लेश बहुत ही खुबसूरत है बहुत खुबसूरत है यह प्लेश आज पहली बार ही आए है हम यह आप है तो चलो आप सबको बताते कोटेश और मंदिर यह मंदिर वर्दा के पास ही है और इसका रास्ता वर्दा से 45 किलिमेटर का है इस जगह पर आने पर आपको समझ में आएगा कि इस जगह पर इतनी शांती है यह कोटेशर महादेव मंदिर कोटेशर देवस्थान बहुत बड़ी प्लेश है गाईज बहुत बड़ी प्लेश है और बहुत खुपसूरत है यह आप एक बार जरूर आना अग्याद्ट यह आपको समझ में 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 आपको समझ और इस मंदिर के पीछे के रीवर जाती है, वो भी बहुत प्रसिद्ध है, आज हम वही पे आये हैं, रीवर पे, रीवर यानि के घाट, यहाँ पे घाट है, इस घाट के खासिय दिये हैं काइज कि यहाँ पे बहुत लोग आते हैं, और हमारे जो पीत रहते हैं, उंका श्रात करने के लिए आते हैं, अभी हम उसे घाट पे जा रहे हैं, यह है वो घाट और यहाँ का पानी बहुत शुद्ध है, और हम सुबह सुबह ही आए हैं, यहाँ पे इसली यहाँ पे जादा अभी तक लोग नहीं आए हैं, लेकिन जैसे जैसे दोपेर होती है, तो यहाँ पे बहुत भीड होती हैं, और बहुत लोग आते हैं, अपने लिए ही प्रच्छित है यह देखिए हमारी पूरी फैमिली पर आप गोग कोड़ आडनित ministर नियक प्यांक, हो के आटना? कि ए खरुएंग्डों ट्रहे छिर्गushi गारे मिह बहुआ कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो दो जुट है